दादी मा के घरे लूनुस के 28 बेस्ट किचन टेपस प्रसुती के बाद महिलाओं को काली मिर्च का प्रियोग करना चाहिए इससे यूट्रस को मजबूत करने में मदद मिलती है इस कारण प्रसुती महिलाओं के सेवन करने के लिए जो औस्तिय बनाई जाती है उसमें काली मिर्च को मुक रूट से डाला जाता है नमबर दू जिन महिलाओं को प्रियोट्स के दोरान पेट में एठन और बर्द की सिकायत रहती है उनको रात को सोने से पहले तलूओ पर सर्शों के तेल की मालिश करनी चाहिए इससे पीरियर्ड्स क्रेंप में काफी आराम मिलता है मसल्स रिलेक्स होते हैं नमबर तेन रोज सोने से पहले पिए इस चीज से बनी ये घरेलो ड्रिंग तेजी से बढ़ने लगी की आखों के रोशनी अलसी के बीज ओमीगा 3 फेटी एसीड और फाइवर से भर पूर होते हैं सोने से पहले एक चमच अलसी के बीज को एक कप पानी में रात पर भीगो कर रखे सुबेस पानी को चान कर पिए ये आखों की सहत के लिए बहुत फायदे मंद होता है नमबर चार फेटड़ों में जमा गंद की क्या वाकई हो जाती है साफ ठंड में कम होगी सास की समस्या बस जाने ये बातेश टिम थेरेपी इनहेलेशन में वायू मार्ट को स्वरसंत अंत्र का वैस साजिस में हवा फेटड़ों में जाती है बाप से सास लेने में सुधार हो सकता है ये उन लोगों की भी मदद कर सकती है जिनके गले में खरास या सूखा पन रहता है नमबर पांच चेहरे पर बर्फ लगाने से अगर आपकी स्किन बहुत अधिक समवेद नसील है तो चेहरे में बर्फ का इस्तेमाल करने से चेहरे से ऐलर्जी की समश्या समाप्त हो जाती है इसकिन में होने वाली रैटना इसकी समश्या को भी खत्म किया जा सकता है चेह रोजाना गुड़ खाना खाना खाने के बाद गुड़ खाने से पाचन तंत्र मजबूत होता है ये गैस ब्लोटिंग बदजमी जैसी समश्याओं से रहात लाता है नमबर साथ ओट्स का सेवन करने से वजन येंत्रित रहता है इसमें फाइवर की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है जिससे पेट भरा रहता है और भूग भी नहीं लगती है नमबर आठ रोजाना बैठ कर जाड़ो कोचा करने से पूरी बोड़ी की एकसरसाइज हो जाती है जिससे वजन कम करने में आसानी होती है नमबर नौ हिलते हुए दातों पर अध्रक का पेश्ट लगाने से दात मजबूत हो जाते है नमबर दस बासी मूँ गाजर खाने से आगों की रोशने तेज होती है और चेहरे पर ब्लो आता है नमबर ग्यारा बार बार डगाराने की समश्या है तो आप इमली केप पत्तों को चबाएं इससे ये समश्या दूर होगी नमबर बारा अनार का जूस बालों की जड़ों में लगाने से सफेद बाल काले होने लग जाते है नमबर तेरा जो औरतें दूर में खसकस डाल कर पीती है उनको कभी भी कमर दर्द की दिकत नहीं होती है नमबर चौदा सर्वाइकल को जर्से खत्म करने के लिए दिन ने तीन से चार बार बर्फ की सिकाई करने पर रहत मिलती है सर्वाइकल पैन से चुटकारा पाने के लिए आप एक ही जगर पर लगाता ना बैठे और ना ही कोई भारी बस्तू उठाएं इससे रहत पाने के लिए आप मालिश भी करा सकते हैं अपने घर पन्या में प्रोप सी योग करके भी आप सर्वाइकल के पैन को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं हो सके तो रेश्ट जादा करें रोज़ना एक गलास गर्म दूद में आदा चमच हल्दी पाउडर मिला कर पीने से सर्वाइकल से रहात मिल सकती है सही डंग से सुएं अक्सर मुलाएं उचे गद्धे और तकी पर हम सोना पसंद करते हैं यह सर्वाइकल पैन का कारण हो सकता है इसलिए सकत गद्धे का ही हमेशा प्रयोग करें उची तकी इसे दुश्मनी कर लें रहता है अपना से जमिन के तल पर रखकर सुने की आदत डालें या ज़्यादा से ज़्यादा पीट को 15 डिक्री तक मूरने वाले तक ही अप्योग करें पेट के बल ना सोई ये गरदन को फैलाता है पेट के बल या करवट लेकर सोई इसे हम खुद अर्थ से राहत पाने में मदद मिलती है नमबर 15 रोजना आवला केंडी खाने से पेट की चरपी कम होने लग जाती है नमबर 16 कुछ भी याद करने से पहले जीरा खा लेना चाहिए इसे यादास्त अच्छी होती है नमबर 17 पकी जामुन खाने से पत्रे की समश्या दूर हो जाती है नमबर 18 रसी कूदना एक कार्डियो एक्सरसाइज है रसी कूदते समय हमारा ज्यादा तर बजन घुटनों परता है इसलिए इस एक्सरसाइज से घुटने मजबूत होते हैं और बजन भी कम होता है नमबर 19 दिन में एक बार चावल के पानी से चेहरा जरूर दोना चाहिए इसे चेहरे का रंग साफ होता है नमबर 20 पका हुआ अमरूद खाने से शरीर में हिमोगलोबिन की कमी नहीं होती है नमबर 21 अगर आपके बवासीर की दिक्कत है तो रोजना किस में स्खाय किस में स्खाने से कबच की दिक्कत नहीं होती है नमबर 22 सुबह उटकर अपनी छट पर पक्षियों के लिए दाना और पानी रखने से घर में बरकत आती है नमबर 23 नारियल का दूद मात्य पर लगाने से बाल मजबूत होते हैं नमबर 24 आलो के रस में दूद मिला कर चेहरे पर लगाने से चेहरे की रंगत साफ होती है और चेहरा नर्ब मुलायम बनता है नमबर 25 अगर महिला बुड़ी नजर आने लगी है तो अनार के रस में तही मिला कर खाना चाहिए इससे बुड़ा पर जल्दी से नहीं आता है नमबर 26 और्तों को मिस्या चांदी की पाइल पहनने चाहिए सोने या और धातु की नहीं पैरों में चांदी की पाइल पहनने से घर में पॉजिटिविटी बढ़ती है नमबर 27 रोजना एक केला खाने से गुस्सा चिड़शड़ा पनी दूर रहता है नमबर 28 पैरों में शरीर में दर्द होने पर गुनूने पानी से नहले हमरी ये वीडियो आपको कैसी लगे जरूर बताएं अगर अच्छी लगे हो वीडियो को लाइक शेर कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे जो वैल आइकन है उसको प्रेस कर दीजे धन्यवाद